So hello my dear students, my dear friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज गाइज मैं आप लोगों के लिए आपकी जो कोर्स की सेकंड पोएट्री है वो लेकर के आया हूँ, Laburnum Top, जिसे Ted Hughes ने लिखा है। ठीक है, तो ये जो पोएट्री है ये किस तरह की एक पोएट्री है या इसमें हम क्या बात करने वाले हैं, पहले ज़रा सा हम एक बार उसको देख लेते हैं। ठीक है गाइस, तो इस पोएट्री में मुख्य रूप से कुछ चीज़ें बताई गई है। जैसे कि सबसे पहली चीज़ इस पोएट्री में क्या बताई गई है कि भाई किस तरीके से जो पतझड़ का समय होता है उस समय में कैसे प्रकृति निर्जीव प्रतीत होती है, लेकिन प्रकृति के ही दूसरे तत्व जो है पक्षी इत्यादि वो आकर के कैसे उसे सजीव दर्शाते हैं और पुनः उनके चले जाने पर कैसे वो निर्जीव प्रतीत होती है। ठीक है गाइस, तो कुल मिलाकर के प्रकृति के दृश्यों से जीवन में कुछ सीखने के लिए कुछ बिंदु यहाँ पर हमें मिलने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के अपनी पोएट्री स्टार्ट करते हैं। एक बार पहले पोएट्री को देख लेते हैं, उसके बाद फिर एक डिस्कशन के लिए हमारे पास लंबा समय रहेगा। सेंट्रल आइडिया डिस्कस करेंगे हम लोग, एक्सप्लेनेशन, Summary, क्वेश्चन आंसर, सारी चीज़ें डिस्कस होंगी तो डेफिनेटली ये चीज़ समझ में आएगी। लेकिन कुल मिलाकर के प्रकृति को केंद्र में रख करके, यानी नेचर को सेंटर में रख के इस पोएट्री को लिखा गया है सितंबर के महीने में, जब पेड़ों की पत्तियां झड़ जाती हैं और वो बिल्कुल विलुप्त प्राय या मृत प्राय प्रतीत होते हैं। इस तरह का एक दृश्य देख करके और कवि के मन में, जो हमारे पोएट हैं उनके मन में किस तरह की थॉट्स हैं, किस तरह की फीलिंग्स हैं, उसको यहाँ पर एक्सप्रेस करने की कोशिश की गई है, उसके यहाँ पर विवरण करने की कोशिश की गई है। चलिए देखते हैं। The Laburnum Top, Ted Hughes. तो the laburnum top silent quite still in the afternoon yellow September sunlight. तो लेबनम जो है, जिसे अमलतास कहते हैं, अमलतास का एक पेड़ है, ये इस तरह का पेड़ आपने देखा होगा, या जो स्टार्टिंग के अंदर फर्स्ट फ्रेम में भी हमने देखा है, ये जो जिसकी इस तरह की पत्तियां होती है ना, पीले पीले रंग की, और गुच्छेदार इसके पत्तियां बनती है। ठीक है, तो ये Laburnum Top है, तो इसका ऊपरी क्षेत्र जो है is silent, ये बिल्कुल शांत है, क्वाइट स्टिल, और काफी स्थिर है। स्थिर क्यों है? क्योंकि जब हवा चलती है और पत्तियों से टकराती है या फूलों से टकराती है तब कोई पेड़ या पौधा हिलता है। लेकिन अगर उसमें केवल लकड़ियां ही लकड़ियां हैं, उसमें अगर ये पत्तियां और फूल इत्यादि जो है, है ही नहीं, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, वो बिल्कुल स्थिर सा दिखाई देगा। अगर हवा चल भी रही है तो किससे टकराए, उस पर तो पत्तियां है ही नहीं, पत्तियां तो झड़ चुकी है। Yellow after in the afternoon yellow September. अब देखो यहां पर येलो जो है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट वर्ड है।
येलो हमारे लिए क्या है? इंपॉर्टेंट वर्ड है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसमें जो फूल हैं वो कौन से रंग के हैं? वो येलो कलर के हैं। और जो धूप आ रही है सूरज की तरफ से वो भी कैसी दिखाई दे रही है? येलो कलर की दिखाई दे रही है, सितंबर सनलाइट दिखाई दे रही है। अ फ्यू लीव्स येलोइंग, कुछ पत्तियां जो हैं वो पीली पड़ रही हैं। अब देखो येलोइंग से हमें एक और यहाँ पे चीज मिल गई कि अब ये जो पत्तियां हैं ना हरी हरी, तो ये हरी पत्तियां जब सूखने लगती हैं तब कौन से कलर की हो जाती हैं? पीले कलर की हो जाती है और पूरी सूख जाती है तो फिर ब्राउन कलर की हो जाती है और फिर वक्त के साथ डार्क ब्राउन होती है। लेकिन पहले क्या होता है, हरे रंग से यानी कि ग्रीन कलर से ये येलो कलर की होना शुरू करती है। तो येलो हमें यहाँ पे तीन चीजें मिल गई। सबसे पहली येलो चीज जिसका अभाव है वो क्या है? इसके फूल। एक और आएगी अभी येलो, टेंशन मत लो, चार येलो चीजें हैं इसमें। तो पहली चीज क्या है, यहाँ पर येलो, येलो कलर के फूल हैं। दूसरा येलो क्या है? येलो सनलाइट है, सूरज की जो रोशनी है वो कौन से कलर की है? येलो कलर की है। और पत्तियां जो है, इसकी लीफ जो है वो भी पीली पड़ रही हैं। ऑल इट्स सीड्स फॉलन, और इन सारे के सारे फूलों में जो सीड्स हैं वो जमीन पर गिर चुके हैं। क्यों गिर चुके हैं? क्योंकि पेड़ जो है वो झड़ रहा है, तो ऐसी कंडीशन में उसकी पत्तियां भी झड़ रही है, उसके फूल भी झड़ रहे हैं, और फूलों के अंदर जो हमें वहां पर सीड्स या बीज देखने को मिलते हैं वो भी वहां पर झड़ रहे हैं। तो ये एक ऐसी परिस्थिति को दर्शा रहा है जहां किसी पक्षी या किसी चिड़िया के आने से पहले किस तरह का दृश्य हमें देखने को मिल रहा है, ये उसे हमें दिखा रहा है या उसकी विवेचना वर्णन कर रहा है। ठीक है guys, till the gold finch. Gold finch चमकीले पीले पंखों वाली एक छोटी सी चिड़िया होती है जिसे गोल्ड फिंच कहा जाता है। ये देखो आप यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं, ये गोल्ड फिंच है। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमें कितनी चीजें मिल गई? चार चीजें मिल गई येलो। पहली फूल, दूसरा धूप, तीसरा पतझड़ के समय पीली हुई पत्तियां, और चौथा गोल्ड फिंच। ठीक है, तो चार येलो चीजें हैं। टिल द गोल्ड फिंच, जब तक चमकीले पंखों वाली छोटी सी चिड़िया कम्स, जब तक वो नहीं आती है तब तक सारी की सारी चीजें बिल्कुल स्थिर शांत है बिना किसी मूवमेंट के। देखो यहाँ पे कहा ना साइलेंट एंड क्वाइट स्टिल है, तो पेड़ की स्थिति अभी क्या है कि बिल्कुल साइलेंट है और क्वाइट स्टिल है। लेकिन जहां तक मेरी समझ है, मुझे पर्सनली ये लगता है कि ये जो पेड़ है ना, इस पे कहीं इस गोल्ड फिंच का घोंसला है।
ठीक है, यहाँ पर इस चिड़िया का क्या है, कहीं पर एक घोंसला बना हुआ है। सॉरी, पीले कलर से पीले कलर पे दिखाई देगा नहीं शायद। तो यहाँ पर क्या बना हुआ है, इसका घोंसला बना हुआ है, ठीक है, नेस्ट है यहाँ पे। तो ये नेस्ट है, तो ये अपने, अब चिड़िया है तो अपने नेस्ट पे तो आएगी, अपने घोंसले पे तो आएगी सही वापस। तो ये यहाँ से आती है, गोल्डफिंच जो है जब आती है विथ अ ट्विचिंग चिरप, यानी कि झटकेदार या फड़कती हुई, चिरप का मतलब है ची ची की आवाज करते हुए, यानी कि जैसे चिड़िया सामान्यतः बोलती है तो वैसी ही आवाज करते हुए चिड़िया जो है वो यहाँ पर आती है। अ सडननेस, और अचानक से सनसनी फैल जाती है, चौंक जाते हैं सब लोग। क्यों सब चीजें चौंक जाती है? क्योंकि जैसे ही आई आके ची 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 करती हुई आई, डाली पर बैठी, डाली हिलाने लगी, तो जो अब तक बिल्कुल शांत, स्थिर और निर्जीव सा प्रतीत होने वाला वृक्ष था, पेड़ था, वो अचानक से सजीव हो उठता है और अचानक से उसमें सनसनी फैल जाती है या वो चौंक जाता है। अ स्टार्टलमेंट, एक ऐसी चीज जो कि चौंका देती है। स्टार्टलमेंट का मतलब होता है चौंकाना, ठीक है, कि एकदम से चौंक गए। एट अ ब्रांच एंड, एक जो ब्रांच है, एक जो इसकी पेड़ की जो ब्रांच है उसके अंत में आकर के एकदम से ये बैठ जाती है, ठीक है, और उसको हिलाना शुरू कर देती है। Then sleek as a lizard, उसके बाद बहुत सफाई से, बहुत सावधानी से और कुशलता के साथ, बिल्कुल एक लिजार्ड की तरह, बिल्कुल एक छिपकली की तरह, किसकी तरह चलती है फिर ये, किसकी तरह व्यवहार करती है, छिपकली की तरह व्यवहार करना शुरू कर देती है। एंड अलर्ट एंड एब्रप्ट, और चौकन्ना होकर के और एब्रप्ट होकर के, यानी अचानक होने वाली घटना के समान ये प्रतीत होता है। अब इन सबको हम एक बार एक बार में समझने की कोशिश करते हैं। इस पोएट्री के कुल मिला के तीन पार्ट हैं। पहला पार्ट क्या है? चिड़िया के आने से पहले का हिस्सा। दूसरा, चिड़िया का आना और वो क्या कुछ करती है, दूसरा हिस्सा ये। तीसरा, चिड़िया जब फिर से उड़ जाती है उस समय वह पेड़ कैसा दिखाई देता है। ये तीन मुख्य हिस्से हैं जो हम इस पोएट्री में देखने वाले हैं, ठीक है। पहला हिस्सा हमने अच्छे से देख लिया कि भाई साइलेंट बिल्कुल क्वाइट है। अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं, ये देख रहे हैं कि ये चह झटके मारती हुई, चहचहाती हुई और अचानक से सनसनी फैला देती है कि हड़बड़ाहट कर देती है कि अरे पेड़ हिलने लगा, पेड़ जो पहले निर्जीव प्रतीत हो रहा था वो सजीव प्रतीत होने लग गया। उसके बाद आकर के ये एक ब्रांच के अंत पे, यानी कि जैसे ब्रांच है उसके अंतिम छोर पे यहाँ आकर बैठ जाती है और धीरे धीरे बहुत सावधानी से, बहुत कुशलता से, बिना किसी लापरवाही के ये जो चिड़िया है ये आगे की तरफ बढ़ना शुरू होती है। देन स्लीक, बहुत सफाई से, सावधानी पूर्वक, बिल्कुल एक लिजार्ड की तरह। आपने देखा होगा ना छिपकली दीवार पे चलती है तो कितनी सावधानी से बिल्कुल धीरे धीरे चलती है। और कभी आप अगर छिपकली को भागते हुए देखोगे ना दीवार पे, बच्चे करके नीचे गिरेगी वो। <laughs> आई बात समझ में? तो यहाँ पर ये क्या कर रहा है, बहुत सावधानी पूर्वक बताने का कवि प्रयास कर रहा है कि वो चिड़िया आई तो बड़ी चहचहाती हुई, बिल्कुल एकदम जीवंत होते हुए, एकदम लाइफलेस, लाइफनेस को बताते हुए, सॉरी लाइफलेस नहीं, लाइफनेस यानी जीवंतता को दर्शाते हुए वहां पर वो आती है। और फिर अत्यंत सावधानी से बिल्कुल एक लिजार्ड की तरह अलर्ट चौकन्नी होकर के और अचानक से होने वाला जो कार्य है वैसा चिड़िया का आना प्रतीत होता है। She enters the thickness and a machine startup. तो वो क्या करती है, ये चिड़िया आई है, ये प्रवेश करती है एक थिकनेस में, यानी कि शाखाओं के घने झुरमुट के अंदर प्रवेश करती है। अब ये शाखाओं का घना झुरमुट जो है इसे मैं मान लेता हूं घोंसला है, ठीक है। ये जो शाखाओं की थिकनेस है, जो जिसको झुरमुट कहा जा रहा है शाखाओं का, यहां पर वास्तविकता में इसका घोंसला है। और ये जो बर्ड है ना, ये मदर बर्ड है। मदर बर्ड का मतलब समझते हो कि ये पक्षी तो है लेकिन ये पक्षी क्या है, मां है। और जैसे ही ये उस थिकनेस में या उस झुरमुट में वहां प्रवेश करती है, a machine startup of chittering, तो एक मशीन शुरू हो जाती है चिटरिंग की। चिटरिंग का मतलब होता है चू चू की आवाज करने का। तो अब क्या हुआ कि यहां पर है भैया इसका नेस्ट, जिसे हमने कह दिया घोंसला। ये चिड़िया ये डाली से थोड़ा सा बाहर की तरफ है, ठीक है, और यहां पर बहुत सारी और दूसरी शाखाएं हैं जिससे ये पूरा का पूरा ढका हुआ है, राइट, बीच में। अब यहां पर ये चिड़िया उतरी और धीरे धीरे बहुत सावधानी से अपने घोंसले की तरफ जाने लगी। अब जैसे ही ये चिड़िया अपने घोंसले के पास पहुंची, घोंसले में कौन होंगे, कौन होंगे भाई घोंसले में? छोटे छोटे इसके बच्चे हैं, चिड़िया के छोटे छोटे बच्चे हैं। अब ये बच्चे क्या करेंगे, माँ को देखते के साथ ही ची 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 की आवाज बिना रुके बिना सोचे समझे करने लग जाएंगे। जैसे छोटे बच्चे जो हैं वो जब तक अपनी माँ को नहीं देखते हैं तब तक आराम से मस्ती से खेलते रहते हैं, जैसे ही उनकी माँ उनके पास पहुंचती है और रे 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 चालू हो जाती है, गोदी ले लो, एक वो वाला भाव रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस चिड़िया के साथ भी ऐसा ही हो रहा है कि धीरे धीरे चलती हुई यहाँ सावधानी से पहुंचेगी और पहुंचते के साथ ही बिल्कुल मशीन की तरह, जैसे खटका दबाते ही मशीन चालू हो जाती है ना, स्विच ऑन करते ही, वैसे ही माँ को देखते ही इनकी ची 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 चालू हो गई। And the tremor of wings, और एक ट्रेमर यानी कि फड़फड़ाहट जो है विंग्स की, पंखों की वहां देखने को मिलती है, यानी कि वो जो चिड़िया है वो अपने पंखों को फड़फड़ाती है। एंड ट्रिलिंग्स, और स्वर कंपन यानी वह भी आवाज करना शुरू कर देती है। द होल ट्री, Trembles and thrills, trembles का मतलब वैसे होता है कांपना, पूरा का पूरा जो पेड़ है वो कांपने लगता है, एंड थ्रिल्स गूंजने लगता है, आनंद विभोर हो उठता है। अब देखो वापस शुरू से टच कर लेते हैं इसको। जब मैंने या आपने कविता के प्रारंभ में पेड़ को देखा तो उसकी क्या स्थिति थी? एक पेड़ जिसकी पत्तियां, जिसके फूल झड़ चुके हैं, जो पत्तियां बची है वो पीले रंग की है, पीले रंग की उस पर धूप पड़ रही है। हालांकि पीला रंग जो है वो आनंद का या खुशहाली का प्रतीक है, है ना, हम पीले रंग को कोई नेगेटिव सेंस में नहीं देखेंगे। तो पत्तियां भी पीली हैं, इसके फूल भी सामान्यतः पीले होते हैं और इस पर पीली धूप पड़ रही है, और एक और पीला पक्षी आता है और इस मृत प्राय एकदम से डेड टाइप दिखने वाला जो ये पेड़ है इसे जीवंत कर देता है, आनंद विभोर हो उठता है पूरा का पूरा। कौन ये आनंद विभोर कौन हो रहा है? ये आनंद विभोर हो रहा है पूरा पेड़। तो अब तक जो बिल्कुल शांत और निर्जीव था, पक्षियों की इस आवाज से, पक्षियों के इस एक्शन से, इन हरकतों से वो बिल्कुल जीवंत हो उठता है। ऐसा लगता है जैसे कि वो सजीव हो उठा है। ऐसा यहां पे बताने का प्रयास किया गया है। Next, it is the engine of her family. ये इंजन जो है यानी कि यंत्रवत जो चू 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 की आवाज आनी शुरू हुई थी वो क्या है? उसका परिवार है। उसका परिवार यानी कि चिड़िया के बच्चे हैं ये, जो कि भूख से अपनी मां को देखते ही ची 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 करने लगते हैं। She stocks it full then flirts out to a branch end. वो स्टॉक करती है यानी कि बैक वाली पे चलें वापस एक बार, जो भी वो अपनी मुंह में पकड़ के लाई है वो अपने बच्चों को, मान लीजिए यहाँ पे नेस्ट है, वो अपने बच्चों को खिलाती है और खिला करके वापस जिधर की दिशा से आई थी उस दिशा में, यानी कि जो ब्रांच का कोना था उधर की दिशा में वापस चली जाती है। ऐसा यहाँ पे बताया गया कि it full stocks it full यानी उन्हें खिलाती पिलाती है, देखभाल तो क्या करती है, दो सेकंड में बस जो भी उसके मुंह में है वो उन्हें बच्चों को खिला देगी। देन फ्लर्ट्स आउट, और उसके बाद अचानक से वहां से बाहर आ जाती है। किधर की तरफ बाहर आ जाती है? एट द ब्रांच एंड, यानी कि इधर की तरफ से इधर की तरफ गई, फटाफट से नेस्ट में बच्चों ने चीची की, उनको खिलाया, खिलाने के बाद वापस विड्रॉ करके और किधर की तरफ चली गई, ब्रांच एंड की तरफ चली गई। Showing her bad face identity mask then with the airy delicate whistle chirrup whisperings. ठीक है, क्या कह रहा है? शोइंग हर बेरिड फेस, अपने धारीदार चेहरे को दिखाते हुए कि भाई आप उस पक्षी को अच्छे से पहचान सको कि ये गोल्ड फ्लिंच है। आइडेंटिटी जो उसकी पहचान है, मास्क जो उसने नकाब की तरह धारण कर रखा है। अब नकाब की तरह तो क्या कहेंगे, एक्चुअली उसकी पूरी स्किन तो अलग है, उसके ऊपर उसके जो बाल आते हैं वो इतने सुनहरे होते हैं कि वो एक नकाब की तरह प्रतीत होते हैं, एक नकाब की तरह लगते हैं, जैसे कि महिलाओं का मेकअप। <laughs> जो लेडीज हैं, गर्ल्स हैं, वो मेकअप करती हैं तो क्या होता है, उनकी एक्चुअल स्किन का कलर या उनके एक्चुअल स्किन का टोन तो कुछ और होता है, लेकिन जब मेकअप कर लेते हैं उसके बाद में उनका जो फेस है वो बहुत अलग तरीके का दिखाई देता है। हम एक सामान्य तुलना कर रहे हैं, कोई किसी को गलत तरीके से एक दूसरे को बोलेगा नहीं, ठीक है। ये एक सामान्य तुलना है और इसे सामान्य तुलना के नज़रिए से या दृष्टिकोण से ही हमें देखना है कि भाई वहां पर जो उसका चेहरा है वो ऐसा लग रहा है कि जैसे उसने कोई सुंदरता का नकाब पहन रखा है और उस नकाब से उसकी आइडेंटिटी, उसकी पहचान जो है गोल्ड फिंच के तौर पर की जा रही है। देन विथ एरे, उसके बाद अजीब या रहस्यमयी तरीके से डेलिकेट, बहुत धीमे धीमे विसल चिपरिंग, सीटी जैसी चिपरिंग की आवाज वो करती है, चहचहाट की आवाज वो करती है, विस्परिंग्स जैसे कि फुसफुसाहट कर रही हो। और ये सब ये कब कर रही है, जब ये इस दिशा से इस दिशा की ओर वापस जा रही है, यानी कि धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए हल्की हल्की आवाज करते हुए उधर की तरफ आगे बढ़ती है। शी लॉन्चेस अवे, और उसके बाद वो क्या करती है, वहां से एक प्लेन लॉन्च होता है ना, प्लेन, प्लेन लॉन्च होने का मतलब क्या है, लॉन्च होने का मतलब क्या है, प्लेन उड़ गया। और अगर मैं कहूं शी लॉन्चेस अवे तो इसका मतलब वो भी उड़ गई, पक्षी के लिए कहा जा रहा है। Towards the infinity, infinite, infinite किसके लिए कहा गया? देखो यहाँ पे आकाश या स्काई शब्द का यूज नहीं किया गया, लेकिन इनफाइनाइट का मतलब होता है अनंत, और अनंत से यहाँ पे क्या तात्पर्य है, आकाश का तात्पर्य है। वो आसमान की तरफ, खुले आसमान की तरफ, अनंत आसमान की तरफ उड़ जाती है। Then the Laburnum subsidies to empty, और उसके बाद ये वापस जो हमारा लेबनान ट्री था ये बिल्कुल शांत हो जाता है। अब ना तो चिड़िया के बच्चों की चहचहाने की आवाज आ रही है, चिड़िया यहां से चली गई, जब तक चिड़िया थी वो चहचहा रही थी, हरकत कर रही थी और पेड़ की डाली को हिला हिला रही थी, लेकिन अब क्या हुआ, वो चली गई तो पेड़ वापस बिल्कुल शांत हो गया, टू एम्प्टी, बिल्कुल रिक्त या खाली होने के लिए। अब ऐसा लग रहा है कि पुनः ये रिक्त या खाली हो चुका है, राइट गाइस। तो इस प्रकार की ये हमारी पोएट्री है जो ये दर्शाने का प्रयास करती है कि कैसे कोई बाहरी तत्व जो है वो आकर के किसी मूल तत्व को प्रभावित कर सकता है सकारात्मक रूप से, है ना। तो ये हमारे को मोटा-मोटा तौर पर इस पोएट्री में देखने को मिला है। नेक्स्ट हम जो बात करने वाले हैं गाइस, हम बात करने वाले हैं इस पोएट्री के सेंट्रल आइडिया के बारे में, ठीक है। इस पोएट्री का सेंट्रल आइडिया क्या कहता है? The poet starts the poem with the introduction of Laburnum Top. तो पोएट जो है अपनी कविता को प्रारंभ करता है, स्टार्ट करता है इंट्रोडक्शन देते हुए, यानी कि परिचय देते हुए, किसका परिचय देते हुए? तो Laburnum Top Tree का, है ना, Laburnum Top Tree जो है उसका परिचय देता है। Who is still and silent, जो कि पूर्ण रूप से क्या है, पूर्ण रूप से शांत व स्थिर है। कैसा है? शांत व स्थिर है। It leaves have turned yellowish, इसकी जो पत्तियाँ हैं, इसकी जो क्या है, पत्तियाँ जो है वो येलोइश हो गई हैं, वो अब पीलापन उनमें आ गया है। And started to fall off, और पत्तियों ने क्या करना शुरू कर दिया है, पत्तियों ने गिरना शुरू कर दिया है। इसकी पत्तियाँ अब गिरने लग गई है। The tree is in the month of September, और पेड़ जो है अभी सितंबर के माह में है। The tree looks like death, और ये जो ट्री है ये बिल्कुल मृत्यु का प्रतीक लग रहा है। कैसा लग रहा है कि भाई ये मृत्यु को दर्शा रहा है कि धीरे धीरे अब इसकी पत्तियाँ झड़ रही है तो अब ये मर जाएगा। एंड is very quiet, और ये बहुत ही ज्यादा शांत है। Then the poet said that the tree becomes alive when a goldfinch bird came there to feed her young ones. और उसके बाद में कवि कहता है कि पेड़ जो है वो अचानक से जीवित हो उठता है। अचानक से कैसा उठता है? जीवित हो उठता है जब एक गोल्ड फ्लिंच बर्ड वहाँ पर आती है। There to feed, feed का मतलब होता है खिलाना, टू फीड का मतलब है खिलाना। क्यों आती है वो वहाँ पे? खिलाने के लिए आती है। किसे खिलाने के लिए आती है? अपने यंग वंस को, यानी जो उसके छोटे चिड़िया के जो बच्चे हैं उन्हें। In the thickness of the branch, thickness का मतलब आप यहाँ पर क्या लेंगे, थिक का मतलब वैसे होता है मोटा, है ना, लेकिन यहाँ पे थिकनेस का मतलब हम ले लेते हैं घोंसले के अर्थ में आया, बताया ना अभी पोइट्री में भी बताया था ना। तो घोंसला जो है उसकी ब्रांच पर, उसकी शाखा पर जो वहाँ पर उसका घोंसला बना हुआ है, वहाँ पर वो छोटे बच्चों को खिलाने के लिए आती है। She comes there by chirping, वो वहाँ पर चहचहाती हुई आती है। कैसे आती है वो वहाँ पे? चहचहाती हुई आती है। And moves to the other side of the branch, और धीरे धीरे चलती हुई उस शाखा के दूसरी ओर जाना शुरू होती है। पहले क्या है, जैसे शाखा है इसके अंत पे बैठी, अंत पे बैठ करके आगे की तरफ बढ़ रही है जहाँ पे उसका घोंसला बना हुआ है, राइट। तो ब्रांच की साइड में वो बढ़ती है। She was a rapid motion, she with a rapid motion, वह एक बहुत ही तेजी के साथ चलती है। गोज डीप इनटू, रैपिड का मतलब होता है शीघ्र, बहुत शीघ्रता के साथ वह मोशन करती है, आगे बढ़ती है, goes deep into the branch, और ब्रांच के अंदर डीप साइड में जाना शुरू करती है। टू हर यंग वंस, अपने छोटे बच्चों के पास में। Her movement is compared with a lizard, और उसका ये जो मोशन या ये जो मूवमेंट है ये किससे कंपेयर किया गया है? एक लिजार्ड से, जैसे कि छिपकली जो है तेजी से चलते हुए भी सावधानी से चलती है। एज सून शी एंटर्स, और जैसे ही वो अपने घोंसले पर पहुंचती है, her young ones start their movement like a machine, तो छोटी जो चिड़ियाएं हैं वो अपना मूवमेंट कार्य प्रारंभ कर देती है जैसे कि मशीन हो, जैसे कि मशीन का स्विच ऑन करते ही मशीन काम करना शुरू कर देती है, वैसे ही छोटे बच्चे जो हैं अपनी माँ को देख करके चिपरिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। एंड फ्लैप देयर विंग्स, और अपने पंखों को फड़फड़ाने लगते हैं। The tree got its motion, और पेड़ जो है उस पर पूरी हलचल दिखाई देती है, एंड लाइफ, और जीवन दिखाई देता है। When the bird enters and as soon as, और जैस, जैसे ही वो बर्ड वहां एंटर करती है, प्रवेश करती है, जैसे ही as soon as the bird flies away, वो चिड़िया वहां से उड़ जाती है, the tree again becomes lifeless, तो पेड़ जो है वो फिर से निर्जीव बन जाता है। बोलो कैसा बन जाता है? पेड़ वापस कैसा प्रतीत होता है, कैसा दिखने लगता है? जैसे पेड़ जो है ये अब वापस निर्जीव हो गया है, जीवन से हीन हो गया है। ठीक है गाइस, तो ये हमारा यहाँ पर सेंट्रल आइडिया है। तो गाइस आगे का इसमें हम लोग पोर्शन देखते हैं कि आगे हमें यहाँ पे और क्या मिलने वाला है। तो इस लेक्चर में आगे हमें मिलने वाला है लिटरेरी डिवाइसेस। लिटरेरी डिवाइसेस हम लोग पहले चैप्टर में भी डिस्कस कर चुके हैं क्या होता है कि आपके हिंदी में जिस तरीके से अलंकार होते हैं, रूपक हो गया, उपमा हो गया, वैसे ही English में इनका लिटरेरी डिवाइसेस कहा जाता है। किसी भी उत्तर को बहुत सुंदर बनाने के लिए, एक्सप्लेनेशन को बहुत अच्छे से लिखने के लिए लिटरेरी डिवाइसेस की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और ये बहुत यूजफुल भी है। ठीक है गाइस, तो लिटरेरी डिवाइस जो है सबसे पहला आता है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन का मतलब होता है कोई भी कॉन्सोनेंट साउंड जो है, यानी कि व्यंजन ध्वनि, कैसी ध्वनि? व्यंजन ध्वनि अगर हमें बार-बार सुनाई देती है, वो भी किसी शब्द के शुरुआत में, बिगिनिंग ऑफ टू और मोर कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव वर्ड्स का मतलब यह है जो निकटतम हो, कोई ऐसे शब्द जो पास-पास में हो, उनके शुरुआत में अगर हमें कोई एक ही व्यंजन ध्वनि बार-बार सुनाई देती है तो वहां एलिट्रेशन होता है। The instance of alliteration in the poem are as follow. आप यहां देख सकते हैं कि सितंबर और सन में दोनों में हमें स का साउंड सुनाई दिया, ट्री और ट्रेम्बल्स में हमें ट का साउंड जो है बार-बार सुनाई दे रहा है। इसलिए हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारा एलिट्रेशन डिवाइस हुआ है, क्योंकि दोनों पास-पास में भी हैं, नंबर वन, दोनों के शुरुआत में भी है, नंबर टू, और व्यंजन ध्वनि है, नंबर तीन। ये तीनों चीजें देख ली, तीनों चीजें यहाँ मिल रही है, इसका मतलब यहाँ एलिट्रेशन हो जाएगा। सेकंड है simile, comparison between two things using like और एज। तो लाइक या एज का इस्तेमाल करते हुए जब दो चीजों की तुलना की जाती है, स्लीक एज अ लिजार्ड, ये एज आ गया ना, इस वजह से यहाँ पे हम क्या कहेंगे, सिमिली है, क्योंकि like, as, as like as, इन सब का प्रयोग करते हुए सिमिली को दर्शाया जाता है या सिमिली को बताया जा सकता है। नेक्स्ट है मेटाफर। मेटाफर सिमिली से एक कदम आगे होता है कि जहाँ तुलना ना की जाए और उसे वैसा ही बता दिया जाए। शेर की तरह चलता है, शेर चला आ रहा है, तो शेर की तरह नहीं बोला, शेर की तरह बोलता तो सिमिली हो जाता, शेर बोल दिया सीधा तो मेटाफर हो गया। इतना ही डिफरेंस है दोनों में, ज्यादा डिफरेंस नहीं। An indirect comparison between two things, एक अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट का मतलब क्या होता है, अप्रत्यक्ष कंपैरिजन या तुलना जब दो चीजों के बीच में की जाती है, जनरली सामान्यतः अ क्वालिटी इज कंपेयर्ड, जब दो चीजों में कोई गुणवत्ता या तुलना से संबंधित कोई कंपैरिजन किया जाता है तब इसका प्रयोग किया जाता है। शी एंटर्स द थिकनेस, वह एक थिकनेस के अंदर प्रवेश करती है, घोंसले के लिए थिकनेस का यूज हो गया। And a machine starts up, और मशीन किसको कहा गया, उसके बच्चों को कहा गया। The noise created by the movement of the birds is compare to the machines, यानी कि बर्ड्स के जो बच्चे हैं उन्होंने जो आवाज की उसे मशीन से उसकी तुलना की गई। It is the engine of her family, ये उसके परिवार का इंजन है, यानी उसके परिवार वाले जो हैं चीची कर रहे हैं। Showing her bearded face identity mark, उसके बेयर्ड फेस जो है वो उसके आइडेंटिटी मार्क की तरह काम कर रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे तुलना की गई है, दो तुलनाएँ यहाँ पे हमें साफ तौर पर दिखाई देती है। पर्सोनिफिकेशन का हिंदी अर्थ होता है सीधे तौर पर मानवीकरण। जब किसी कोई ऐसा जो मनुष्य नहीं है, सजीव नहीं है सामान्यतः, या किसी वस्तु का, पेड़ का, पौधों का, पशु पक्षी का, अगर इनका किसी मानव की तरह व्याख्या की जाती है, सामान्यतः तो निर्जीव वस्तुओं की अगर मानव की तरह या मानवीय गुणों के साथ अगर उसकी व्याख्या की जाती है, मानव गुणों से उसको दर्शाया जाता है, तो वहां मानवीकरण अलंकार होता है। The attribution of the personal nature of characteristic to the something non human, यानी कि पर्सनल नेचर जो है वो किसी नॉन ह्यूमन में बताया जाए, यानी मनुष्य में पाई जाने वाली चीजें जो है वो अमानव प्रकृति वाले में बताया जाए, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, पर्सोनिफिकेशन हो जाता है। पेड़ जो है वो निर्जीव तो नहीं है, सजीव है, बट नॉन ह्यूमन है, इंसान भी नहीं है। ट्रेम्बल्स एंड थ्रिल्स, तो कांपना और थ्रिल करना ये मानव के गुण है, ये पेड़ के गुण नहीं है। तो जहाँ मनुष्य के गुणों को किसी निर्जीव पर बताया जाए या नॉन ह्यूमन पर, अमानव पर बताया जाए, तो वहाँ पर पर्सोनिफिकेशन हो जाता है। ठीक है, अगला है हमारा transferred epithet, the figure of speech where the adverb is transferred to another noun, her beard face identity mark. तो जहाँ पर कोई एडवर्ब जो है उसे ट्रांसफर कर दिया जाता है किसी और नाउन के लिए, यानी कि मूल रूप से किसी और नाउन के लिए प्रयुक्त हुआ था लेकिन बाद में उसे किसी और नाउन के लिए बता दिया गया, तो एडवर्ब जो है वो होता है क्रिया विशेषण।
जो किसी क्रिया की विशेषता बताता है। लेकिन जब ये क्रिया की विशेषता बताने की बजाय किसी संज्ञा की विशेषता बताने लग जाए, जब ये किसी क्रिया की विशेषता बताने की बजाय किसकी बताने लग जाए, संज्ञा की विशेषता बताने लग जाए, तो वहां एपिथेट होता है। और ट्रांसफर्ड हो गया, ये ट्रांसफर कैसे हुआ है कि जो क्रिया के लिए आना चाहिए था वो उसके लिए आने लग गया संज्ञा के लिए। Her buried face identity mark, तो बैरिड फेस जो है ये क्या है, आइडेंटिटी मार्क बन रहा है उसका, उसकी पहचान बनने का काम कर रहा है। तो यहां पर हमारा ट्रांसफर्ड एपिथेट जो लिटरेरी डिवाइस है वो हुआ है। ठीक है गाइस, तो आई होप आप लोगों को पोइट्री अच्छे तरीके से समझ में आई होगी, पोइट्री अच्छी तरीके से क्लियर होगी। मेरा अगला लेक्चर आए उससे पहले मैं चाहता हूं कि मुझे आप लोग इस वाले लेक्चर में कमेंट के अंदर समरी के कोई फाइव पॉइंट्स दीजिए कि आपके हिसाब से कौन से फाइव पॉइंट हैं जो इस समरी के अंदर इंक्लूड होने चाहिए, यानी इस पोएट्री में ऐसी कौन सी पांच मूल तत्व हैं या महत्वपूर्ण चीजें हैं जिन्हें आप समरी में रखना चाहेंगे या समरी में जिन्हें आप दर्शाना चाहेंगे। ठीक है, वो पांच बिंदु मुझे आप लोगों से चाहिए। Thank you very much and I will see you soon in the next lecture. Till that take care of yourself, bye bye, see you soon.